जय हिंद defence aspirants, welcome back again. This is Divyanshu Pandey. Agni 5 की लॉन्चिंग के बाद अब भारत अग्नि 6 के ऊपर कार्य कर रहा है, जिसकी रेंज मोर देन 12,000 किलोमीटर आपकी रहने वाली है। तो चलिए जानते हैं कि भारत का ये एम्बिशियस Missile प्रोग्राम है क्या। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि भारत ने अग्नि 5 के माध्यम से MIRV technology को सक्सेसफुली आपका इम्प्लीमेंट किया है और इस प्रकार से भारत उन विश्व के चुनिंदा देशों में शुमार हो चुका है जिसके पास MIRV technology अर्थात multiple independently targetable re entry vehicle की टेक्नोलॉजी है। ये टेक्नोलॉजी भारत के अलावा Russia, China, अमेरिका के पास आपकी मौजूद है और इसके बाद भारत इसमें चौथे नंबर पे आपका आ चुका है। तो यानी कि विश्व में चार ही देश हैं जिनके पास आपका ये गेम चेंजर Missile आई हुई है। और हम सभी जानते हैं कि जो हमारी अग्नि 5 है उसकी रेंज 8000 किलोमीटर से भी आपकी अधिक है। अगर हम देखें प्रमोशन तो 5500 किलोमीटर का किया जाता है, लेकिन अगर हम इसकी एक्चुअल स्ट्रेंथ की बात करें तो ये आपकी मोर देन 8000 किलोमीटर के टारगेट तक आपका हिट कर सकती है। इवन ये 10000 किलोमीटर तक जा सकती है जब आप इसमें थोड़ा वॉरहेड कम करते जाओगे। तो अब इसके बाद क्या आता है, इसके बाद अग्नि 6 का नंबर लगता है। अग्नि सीरीज की अग्नि फर्स्ट से लेकर अग्नि 5 तक Missile अवेलेबल है और सेना के बहुत सारे रिटायर्ड मेजर जनरल जो कि आपके आर्टिलरी से रिलेटेड हैं उनके द्वारा कहा जाता है कि अग्नि 6 को बना लिया गया है और ये डेवलप्ड आपकी पहले से हो चुकी है, जिसकी रेंज आपकी 12,000 से भी आपकी अधिक हो जाती है। ऐसा हम इसलिए इसको एक प्रकार से हम कह सकते हैं कि मेन प्लेटफॉर्म में नहीं लाते क्योंकि बहुत सारे देश अपने भौहें टेढ़ी कर लेते हैं। अभी हमने जैसे अग्नि 5 का परीक्षण किया था तो यूरोपियन मीडिया, अल जजीरा और ऐसे बहुत सारे मीडिया के द्वारा कहा जा रहा था कि भारत को ये करने की क्या ज़रूरत थी, भारत क्यों एंटी इन्वायरमेंट हो रहा है, जब उनका देश खुद विश्व युद्ध फर्स्ट, विश्व युद्ध सेकंड और न्यूक्लियर मिसाइल्स को बनाकर उन्होंने सैकड़ों परीक्षण किए हैं, तब वो कहाँ थे। लेकिन भारत जब आगे बढ़ रहा है तो वो चाहते हैं कि भारत पीछे ही रहे और भारत हमसे आगे आपका बढ़ ना पाए। लेकिन भारत काफ़ी तेज़ी से चल रहा है। MIRV technology के माध्यम से हम 4 से 5 टारगेट और इवन 10 टारगेट्स को जो है डिफरेंट डिफरेंट लोकेशन पर साइमल्टेनियसली आपका इंगेज कर सकते हैं। इस प्रकार से अगर हमारे पास 10 लॉन्चर होते हैं और एक Missile से अगर हम 10 वॉरहेड निकाल रहे हैं तो वो आपके 10 लॉन्चर 100 टारगेट को आसानी से ध्वस्त कर पाएंगे।
और इस प्रकार से China हो या फिर पाकिस्तान हो, उनके लिए तो हम पहले से हमने इंतजाम कर रखा है। अब बात आती है यूरोप और अमेरिका की। वैसे तो कोई हमारा दुश्मन है नहीं, हम नहीं मानते हैं, लेकिन फिर भी हमें तैयारी पूरी करनी चाहिए। और हमारा जो पूरा अर्थ है तो ऐसी हमको इतने रेंजेस की Missile बनानी चाहिए जिससे कि पूरे अर्थ के सभी कोने को भारत आपका कवर कर सके, चाहे अमेरिका हो या फिर आपका China या आपका Russia हो। इन सभी के पास 18,000 किलोमीटर तक के रेंज वाली मिसाइल्स हैं। भारत के पास अभी तो हम अगर अग्नि 5 को ले लें तो ये 8500 9000 किलोमीटर तक जा सकता है, इवन 10,000 किलोमीटर तक भी ये जा सकता है। और अभी हम मोर देन 12,000 किलोमीटर के ICBM अर्थात इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक Missile पर आपका कार्य करते जा रहे हैं। MIRV technology, the Russian, American, Chinese MIRV can carry 10 missiles each, that is the kind of capability they have. Okay, तो अभी China का कितना सक्सेसफुल है MIRV technology ये कहा नहीं जा सकता, क्योंकि 2022 में इन्होंने जब लॉन्च किया था तो लॉन्च इनको ताइवान की तरफ करना था, वो चला गया था आपका टोक्यो की तरफ। तो जैसा China है, China अपने माल के लिए जिस प्रकार से कुप्रसिद्ध है तो हम सभी जानते हैं, बाकी रशियन और अमेरिकन टेक्नोलॉजी बेहतर है। वहीं पर जिस प्रकार से भारत 12,000 प्लस किलोमीटर की कैपेबिलिटी को आपका अचीव करेगा तो ये विश्व में अपने इफेक्टिव डिटरेंस के लिए जाना जाएगा। और China की जो सबमरीन बैलिस्टिक Missile सबमरीन्स हैं वो भी हमारे टारगेट पर आपकी आसानी से आ जाएंगी। इसी के साथ सदर्न इंडियन ओशियन और सेंट्रल पैसिफिक ओशियन, इसको तो पहले आपका इंडो China ओशियन सी कहा करते थे, अभी थोड़ा नाम चेंज हुआ है, तो वो भी हमारे आपके जद में पहले से है। China के द्वारा खुद की उनकी रॉकेट फोर्स बनाई गई है, लेकिन उनका भी सही प्रकार से कोई अस्तित्व आपका नजर नहीं आता है। China के द्वारा जो है ICBM guidance system DF two one D anti ship ballistic missile आपकी लगाई गई है। और India के द्वारा जो हमारी जो ICBM है यानी कि अग्नि है वो सबसे एक्यूरेट है, और उसका अगर हम प्रिसीजन रेंज देखें तो सिर्फ आपका 20 मीटर का वो देता है, यानी कि अगर कोई टारगेट है तो सिर्फ 20 मीटर पहले ही वो आपका गिरेगा, यानी कि ध्वस्त ध्वस्तीकरण में वो काफ़ी बेहतर है आपका। तो अग्नि 6 के माध्यम से हम China के J L two S L B M और उनके D F two one D को आसानी से निशाना आपका लगा सकते हैं। और इस प्रकार से अग्नि 6 में जो है solid fuel multi stage ICBM की टेक्नोलॉजी आपकी लगाई जाएगी और इसमें न्यूक्लियर थर्मोन्यूक्लियर वॉरहेड आपका लगाया जाएगा। देखिए, एक आपकी टेक्नोलॉजी होती है MIRV, जिसका full form multiple independently re vehicle entry vehicle होता है। दूसरा MARV अर्थात manoeuvrable mobile multiple independently re entry vehicle configuration आपके लगाए गए हैं। तो इस प्रकार से हम देख पा रहे हैं कि किस तरीके से पूरे वर्ल्ड के डिफरेंट डिफरेंट आपके रीजन्स को ये कवर कर रहा है। The rocket may also have the capability to carry out light decoys and chaffs radar countermeasures to beat the most formidable anti-ballistic missile system. अब जैसे हम Missile फायर करेंगे तो उनके रडार पे तो पता ही चलेगा कि दुश्मन देश से Missile आ रही है, तो हमारे रॉकेट में इतनी क्षमता रहती कि वो Missile वॉरहेड के अलावा आपके डिकॉयज चाफ सिस्टम को भी आपका फ्लेम्स को छोड़ता है, जिससे कि उनकी जो एंटी बैलिस्टिक Missile है वो अपना पाथ आपकी भूल जाती है और दूसरे डायरेक्शन में वो चली जाती है। भारत की जो डीआरडीओ है वो अपने MIRV technology में टोटल 250 किलो टन्स के आपके एक्सप्लोजिव लगा रही है, जो कि किसी भी मेट्रोपॉलिटन एरिया को आपका सिंगल स्ट्राइक में ध्वस्त करने में पूरी तरीके से सक्षम है। इसी तरीके से having a gross weight of 70 tons Agni 6 is suppose to be a 4 stage rocket, ठीक है। और इसमें जो है हम अपने मिलिट्री सैटेलाइट को भी लगाकर लो अर्थ ऑर्बिट में आसानी से भेज सकते हैं, जिससे कि फ्रैक्शनल ऑर्बिटल बॉम्बार्डमेंट सिस्टम की कैपेबिलिटी भी हमारे पास आपकी हो जाएगी। तो इसी तरीके से इसका आपका फ्लाई पाथ रहता है और आसानी से हम यूरोप और अमेरिका को भी इसमें कवर कर लेंगे अपने अग्नि 6 Missile के माध्यम से। आप सभी डिफेंस एस्पिरेंट SSBCrackExams के इंटरव्यू और रिटर्न कोर्सेज में इनरोल होकर अपने आने वाले एग्जाम की तैयारी जरूर करें और वॉर रिटर्न कोड का यूज कर लें। जय हिंद।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और SSB Interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।